आपका स्वागत है, मैं हूँ विकास सिंह। कल प्रदेश सरकार ने अपनी कैबिनेट बैठक में कई महत्वपूर्ण फैसलों को मंजूरी दी, जिससे प्रदेश के विकास में नई गति मिलेगी। सिंगापुर की तर्ज पर अब प्रदेश की राजधानी Lucknow में भी नाइट सफारी का निर्माण किया जाएगा और कहीं ना कहीं इको टूरिज्म को लेकर जो सरकार की सोच थी वो अब जमीनी स्तर पर नजर आने लगी है। इको टूरिज्म विकास बोर्ड की स्थापना की बात कही गई है। इसके साथ साथ अंग्रेजों के समय से जो जेलों में नियम चले आ रहे थे, मैनुअल चले आ रहे थे, उनको बदलने की बात कही गई है। तमाम अहम विषयों पर हम चर्चा करेंगे जो निर्णय लिए गए हैं कैबिनेट में, लेकिन उससे पहले देख लेते हैं ये रिपोर्ट।
प्रदेशवासियों को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने बड़ा तोहफा दिया है। सिंगापुर की तर्ज पर देश का पहला नाइट सफारी जैव विविधता पार्क राजधानी Lucknow में बनेगा। देश में तेरह ओपन डे सफारी हैं, लेकिन नाइट सफारी एक भी नहीं। मंगलवार को हुई कैबिनेट बैठक में प्रदेश के विकास को गति देने के लिए कई अहम फैसलों को मंजूरी दी गई। प्रदेश के पर्यटन और सांस्कृतिक मंत्री जयवीर सिंह ने बताया कि सिंगापुर की विश्व की पहली नाइट सफारी की तर्ज पर 2027 हेक्टेयर क्षेत्रफल से ज्यादा क्षेत्र में बना कुकरैल वन क्षेत्र में 350 एकड़ में नाइट सफारी विकसित की जाएगी और 150 एकड़ में प्राणी उद्यान बनाया जाएगा। विश्व स्तरीय सुविधाओं के तहत नाइट सफारी में स्थानीय गाइड के साथ ट्रेन की सवारी और जीप की सवारी भी की जा सकेगी। इसके अलावा 75 एकड़ में तेंदुआ सफारी, 60 एकड़ में भालू सफारी और 75 एकड़ में टाइगर सफारी बनाने की योजना है। कैबिनेट बैठक में इको टूरिज्म विकास बोर्ड के गठन को मंजूरी दी गई है। साथ ही अंग्रेजों के शासनकाल में लागू किए गए जेल मैनुअल में बदलाव को मंजूरी दी गई है, जिससे अब बंदियों को कई राहत मिलेगी। जेल मैनुअल में मानवीय दृष्टिकोण से महिला बंदियों को मंगलसूत्र धारण करने से लेकर अन्य सुविधाएँ दी गई हैं। जेल में जन्मे बच्चों का उनके धर्म के अनुसार नामकरण संस्कार किए जाने के साथ ही अब उनके रक्त संबंधी की मृत्यु होने पर उनके शव के अंतिम दर्शन होने की अनुमति भी दी गई है। खाने पीने से लेकर तमाम सुविधाएँ अब बंदियों को मिल सकेंगी। इसके साथ ही बुंदेलखंड में निवेश के लिए भी कैबिनेट ने महत्वपूर्ण फैसला लिया है। बुंदेलखंड के साथ अन्य अंचलों में निवेश को आकर्षित करने के लिए सरकार ने अहम प्रस्तावों को मंजूरी दी है। पर्यटन को बढ़ावा देने के साथ ही नगर विकास के विस्तार के संबंध में प्रस्ताव पर फैसले लिए गए हैं।
योगी सरकार के ये फैसले आने वाले समय में प्रदेश के विकास की रफ्तार को और गति प्रदान करेंगे। Bureau report, DD news, Lucknow. प्रदेशवासियों को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने बड़ा तोहफा दिया है।
तो बिल्कुल हम लोग आज चर्चा करेंगे और चर्चा में जो हमारे साथ खास मेहमान हैं उनका हम आपसे सबसे पहले परिचय करा देते हैं।
सिंगापुर की तर्ज पर।
हमारे साथ प्रेम शंकर मिश्रा जी हैं, वरिष्ठ पत्रकार, और प्रिंस लेनिन जी हैं, सीनियर एडवोकेट हाईकोर्ट। आप दोनों लोगों का हमारे साथ खास चर्चा में स्वागत है। सबसे पहले प्रेम शंकर जी आप ही के पास आते हैं और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जब उत्तर प्रदेश के पर्यटन की बात करते हैं, ऐसे में पहली बार देश में नाइट सफारी की बात कही जा रही है राजधानी Lucknow में, कैसे देखते हैं इस निर्णय को आप आने वाले समय में?
देखिए, उत्तर प्रदेश के अलावा जो अपने देश में ही कई ऐसे प्रदेश हैं और दुनिया के कई ऐसे देश हैं जहाँ पे पर्यटन उनकी आय का सबसे बड़ा साधन है और अकेले पर्यटन नहीं पूरी अर्थव्यवस्था की तस्वीर बदल कर रखती है। अगर आप उत्तर प्रदेश की बात करिए तो उत्तर प्रदेश पर्यटन की असीम संभावनाओं से भरा हुआ है, लेकिन अमूमन जो है कुछ एक मोनुमेंटल टूरिज्म और कुछ एक धार्मिक पर्यटन स्थलों तक ही उत्तर प्रदेश की जो पूरी पर्यटन की दशा दिशा है वो सीमित रह जा रह जाती है। जबकि अकेले उत्तर प्रदेश में जो जैव विविधता है, जो पारिस्थितिकी तंत्र है, उसका एक व्यापक भंडार है। आप यहीं Lucknow में हम जहाँ बैठे हुए हैं, यहीं से अगर हम सौ डेढ़ सौ किलोमीटर मूव करते हैं तो उधर पीलीभीत में चूका टाइगर रिजर्व है, इधर दुधवा है और मतलब करतनिया घाट है और बुंदेलखंड प्राकृतिक सुंदरता से भरा पूरा हुआ है, सोनभद्र में शानदार जलप्रपात है।
करतनिया घाट है।
तो पूरा का पूरा उत्तर प्रदेश पर्यावरण की दृष्टि से, इको टूरिज्म की दृष्टि से, सांस्कृतिक पर्यटन की दृष्टि से, धार्मिक पर्यटन की दृष्टि से असीम संभावनाओं से भरा हुआ है, लेकिन इस पर कभी बहुत ठीक से काम नहीं हुआ। इसलिए ये जो पहल है एक, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। जो नाइट सफारी की बात है, ये देश की पहली नाइट सफारी होगी। आपने हमने अभी देखा भी कि ये सिंगापुर की तर्ज पर बनाया जा रहा है। देखिए, जो राजधानी का ये कुकरैल वन क्षेत्र है, ये करीब 2000 एकड़ में फैला हुआ है और आज भी वहाँ थोड़े बहुत वहाँ पे घड़ियाल के प्रजनन केंद्र, कुछ चिल्ड्रन पार्क और थोड़ी बहुत बुनियादी सुविधाएं हैं।
जी बिल्कुल, घड़ियाल है,
जबकि राजधानी के बीच में एक ऐसी बड़ी जगह हमारे पास है कि जिसको अगर हम ठीक से विकसित करें तो न केवल वो एक शहर का पूरा का पूरा इको सिस्टम बदलेगा, बल्कि पर्यटन और अर्थव्यवस्था की दृष्टि से भी बहुत महत्वपूर्ण साबित होगा। इसीलिए इसकी एक पूरी कार्य योजना तैयार की जा रही है। कैबिनेट ने जो भी मंजूरी दी है उसमें वहाँ पे करीब साढ़े तीन सौ एकड़ में वहाँ पे एक नाइट सफारी बनाई जाएगी और डेढ़ सौ एकड़ में वहाँ पे प्राणी उद्यान बनाए जाने की, हाँ, जो जो शहर के बीच का जू है उसको वहाँ शिफ्ट करने की बात है।
प्राणी उद्यान जिसको भी शिफ्ट करने की योजना है, ये Lucknow वासियों के लिए एक नई सौगात होगी। जी
उसका अभी जो ये जू है ये केवल 36 एकड़ में बना हुआ है और वो करीब डेढ़ सौ एकड़ में होगा, तो एक बड़ा एरिया होगा।
जी जी
दूसरा ये है कि उसका फायदा ये होगा कि पूरा जो कुकरैल का वन क्षेत्र है उसका संरक्षण होगा, जो वहाँ कुकरैल नदी थी जो अभी नाले में तब्दील हो चुकी है उसको पुनर्जीवन मिलेगा और एक पूरा का पूरा एक बढ़िया अट्रैक्शन का केंद्र होगा। और चूंकि Lucknow के का जो हिस्टोरिकल पर्यटन है उसके लिए पर्यटक पहले से आता रहेगा, आता रहा है, तो ऐसे में अगर जब यहाँ नाइट सफारी विकसित होगी, वहाँ एक व्यापक प्राणी उद्यान विकसित होगा, रिवर फ्रंट विकसित होगा, तो ये दोनों प्रोजेक्ट एक दूसरे के लिए बड़ा सहयोगी साबित होंगे और पर्यटकों के लिए, न केवल Lucknow के वासियों के लिए बल्कि प्रदेश और देश के पर्यटकों के लिए पर्यटन का एक नया केंद्र मिलेगा।
बिल्कुल, हम्म बिल्कुल, नाइट सफारी होगा तो प्रदेश के बाहर से और देश के बाहर से आने वाले लोग भी बिल्कुल वहाँ आएँगे।
निश्चित तौर पे आएँगे। आप आपने अभी जिस सिंगापुर का ज़िक्र किया है जहाँ से ये प्रेरणा ली गई है, सिंगापुर के मे, जो मेजर अट्रैक्शन है उसमें नाइट सफारी है, वहाँ जाने वाले अधिकांश लोग सबसे पहले नाइट सफारी को जो है प्राथमिकता देते हैं।
हम्म। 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 बिल्कुल। हम्म हम्म।
तो निश्चित तौर पे ये न केवल Uttar Pradesh की छवि के दृष्टि से, पर्यटन की दृष्टि से, बल्कि आर्थिक संदर्भ में भी एक व्यापक बदलाव की कड़ी साबित होगा।
बिल्कुल। प्रिंस जी, लगातार हम देखते हैं हाई कोर्ट हो या तमाम अदालतें हो, पर्यावरण संरक्षण को लेकर तमाम सारी केस वहाँ आते हैं और हाई कोर्ट की नाराजगी भी रहती है। ऐसे में जो टूरिज्म की बात हो रही है, इको टूरिज्म की बात हो रही है, आप देखते हैं Lucknow समेत अन्य पूरे प्रदेश में इसकी बात कही जा रही है कि इको टूरिज्म पर बढ़ावा होगा। कैसे देखते हैं आप इससे यहाँ के पर्यावरण में इससे सुधार आप आने वाले समय में देखते हैं?
देखिए, अगर ऐसे प्रयास सरकार के द्वारा समय रहते किए जाएँगे जिससे पर्यावरण को बढ़ावा मिले, संरक्षित किया जा सके, सुरक्षित किया जा सके, तो निश्चित ही इन प्रयासों की सराहना होगी और अदालतों का सहयोग रहेगा। जिस तरह से पर्यावरण की अनदेखी आज की जा रही है, कितने ऐसे आदेश नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के द्वारा दिए गए हैं, चाहे वो जल का संरक्षण का हो, चाहे पेड़ पौधों के संरक्षण को हो, तो जीव जंतुओं के संरक्षण पे हो, तो सबके लिए कहीं ना कहीं न्यायालय को ही घूम फिर करके अपने आदेश एक के बाद एक देने होते हैं।
चाहे जीव जंतुओं का संरक्षण।
तो अगर सरकार के द्वारा इस चीज़ में स्वयं पहल की जाए और ऐसे सिलसिलेवार सिस्टमैटिक स्टेप्स लिए जाएं, ऐसे निर्णय जिनको ज़मीनी रूप पे मूर्त रूप दिया जाए और ज़ाहिर तौर पे अगर हम संरक्षण के स्तर को बढ़ा सकते हैं और अपने पर्यावरण को और बेहतर बना सकते हैं, तो इसमें कोई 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 गुंजाइश नहीं इसमें।
बिल्कुल। प्रिंस जी, प्राणी उद्यान चूंकि आप Lucknow में रहते भी हैं और हम लोग देखते हैं विशेष मौकों पर काफ़ी ज़्यादा जाम हो जाता है उस एरिया में, हम देखते हैं, और ऐसे शहर में ऐसी जगह से जब ये दूर बनाया जाएगा तो Lucknow वासियों के लिए भी एक अच्छी सौगात रहेगी इसे।
देखिए, हर कार्य के कोई ना कोई दो पहलू रहते हैं।
क्योंकि एक, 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 एक शेड में रहते हैं जानवर, उनको खुला आसमान मिलेगा, वो नेचुरल जो उनके साथ चीज है वो उसके साथ आप रह सकेंगे वहां पे।
जी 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 जी। आप आप अगर वाजिद अली शाह जो अपना जो प्राणी उद्यान है, अगर आप उसमें जाएं तो कहीं में आप देखेंगे कि छोटे बाड़ों में जानवरों को रखा गया है कि जहाँ पे उनको विचरण में वो स्वच्छंदता नहीं मिलती है कि जिस तरह से वो विचरते हैं, जितना विचरण क्षेत्र उनको जंगलों में मिलता है, एक उसके लिहाज से एक बहुत ही बंद वातावरण में रहने के लिए एक जीव जंतु को बाध्य होना पड़ता है। वहीं आप अगर दूसरी चीज़ देखें तो कहीं ना कहीं जो नागरिकों के लिए एक जो सुलभता है कि बहुत आसानी से वीकेंड्स पे, छुट्टियों में तमाम माता पिता के साथ बच्चे, खासकर तौर से बच्चों के लिए आकर्षण का केंद्र होता है, वो जाते हैं और बहुत ही सुगम स्थान है जो हजरतगंज में स्थित है। और उसको अब अगर दूर ले जा रहे हैं तो निश्चित तौर पर कई ऐसी चीज़ों के प्रावधान को ध्यान में रखना होगा कि जो बेहतर आयाम स्थापित कर सकें और जब आप शिफ्ट कर रहे हैं तो जो प्राणियों के लिए जो प्राथमिकता है, जीव जंतुओं के लिए जो वो पहली प्राथमिकता होनी चाहिए कि उनके जो विस्थापन आप कर रहे हैं वो उचित ढंग से हो और बेहतर तरीके से हो।
बिल्कुल।
कॉमर्शियलाइजेशन में थोड़ा चेक रखना पड़ेगा कि आप कहीं ना कहीं कॉमर्शियलाइजेशन को अगर ज़्यादा उस एरिया में आप तवज्जो दे देंगे और फिर जानवर उतने ही क्षेत्र में रह गए तो फिर कहीं से भी ये जायज़ नहीं लगेगा।
नहीं, उसके बारे में बताया तीन सौ एकड़ में डेढ़ सौ एकड़ में प्राणी उद्यान बनेगा, जिसमें अलग अलग क्षेत्र अभी हमने आपको अपनी रिपोर्ट में दिखाया कि भालू के लिए सफारी अलग होगी और अलग से टाइगर की सफारी अलग होगी पचहत्तर पचहत्तर एकड़ की।
एकड़ है। जी। जी।
तो तमाम चीज़ें ऐसी होंगी जो वन्य जीव जिसमें रहना पसंद करते हैं, कुछ वैसा ही होगा। क्यों प्रेम?
नहीं, निश्चित तौर पे देखिए जो कॉन्सेप्ट है वो यही है। एक तो ये है कि आप समझिए कि अगर हम वहाँ नाइट सफारी रखते हैं और यहाँ जू रखते हैं तो दोनों जो दोनों जो पर्यटन के स्थल हैं दोनों का नेचर एक जैसा है। लेकिन जब हम दोनों को एक साथ कनेक्ट करते हैं तो एक तो पर्यटक के, के पास एक बड़ी संभावना मिलती है, वो नाइट सफारी को भी इंजॉय कर रहा है, वो साथ में जू को भी इंजॉय कर रहा है। दूसरा ये है कि वहाँ पे एक नेचुरल एटमॉस्फेयर उसको मिलेगा, क्योंकि वो वो एक अपने आप में कुकरैल जो है एक वन क्षेत्र है। यहाँ ये भी महत्वपूर्ण है कि देखिए अभी ये जो प्रोजेक्ट है, ये प्रोजेक्ट की प्रारंभिक कार्य योजना है। इस पूरे इस पर जो है इस पे केंद्र के वन पर्यावरण मंत्रालय से अनुमति ली जाएगी, इसका पूरा एक्सपर्ट बोर्ड है, अभी कंसल्टेंट इसका डीपीआर तैयार करेगा। तो इस पूरी प्रक्रिया में जो बुनियादी मानक हैं कि आपको अगर जानवर शिफ्ट करते हैं तो उसके मानक क्या हैं, वहाँ पे जो पूरा वन क्षेत्र है अगर उसमें जो भी कटाई या निर्माण हो रहा है, अस्थायी निर्माण होगा, अस्थायी निर्माण होगा, उस पर एनजीटी की अनुमति लेनी होगी। तो उन सारी प्रक्रियाओं को निश्चित तौर पर पालन करना होगा। ये एक बड़ा प्रोजेक्ट है, निश्चित तौर पर इसमें चेक एंड बैलेंस रखने होंगे। लेकिन इसका सबसे बड़ा फायदा ये हो जाएगा कि अगर ये प्रोजेक्ट अपना जो इसकी मूल कार्य योजना है या जो इसकी जो इसके आयाम है, अगर उस रूप में ये मूर्त रूप लेता है तो ये निश्चित तौर पे ये Lucknow के का एक सबसे बड़ा अट्रैक्शन सेंटर होगा, न केवल यहाँ के लिए बल्कि प्रदेश के अलग-अलग हिस्सों के लिए।
हम्म, पूरे प्रदेश के लिए। हम्म, पूरे प्रदेश।
दूसरा जो इसी के साथ में जो, जो हम लोग इको टूरिज्म बोर्ड की बात कर रहे हैं, मैंने भी आपको चूका या करतनिया या हम लोगों ने दुधवा का जिक्र किया, हम में से बहुत से लोग गए होंगे और मुझे नहीं पता कितने लोग, बहुत से लोग नहीं भी गए होंगे, लेकिन आप सोचिए कि इन्हीं आकर्षणों के लिए कोई मध्य प्रदेश, कोई राजस्थान या अलग केरला में जो पूरा हाथी का क्षेत्र है, इन सब जगहों पे जाते हैं।
हम्म केरला है, सिक्किम है, तमाम।
जबकि आप सोचिए कि दुधवा में हमारे पास एक पूरी एलिफेंट सवारी का एक बड़ा सेंटर है। आज के तारीख में चूका में आपके पास टाइगर का एक बहुत बड़ा सेंटर है।
तो हो क्या रहा है कि हमारे आसपास हमारे 100 किलोमीटर 200 किलोमीटर की परिधि में इको टूरिज्म का एक बड़ा मेगा सेक्टर है, लेकिन हम उसकी ओर नजर नहीं डाल पाते हैं और उसी के लिए हम शायद अलग अलग हिस्सों में जाते हैं। तो अगर इनका विकास किया जाएगा तो एक तो प्रदेश में हमारे पास स्थानीय स्तर पर पर्यटन की नई संभावनाएँ जन्मेंगी और ये प्रदेश के आर्थिक पहलू को भी एक अलग परिप्रेक्ष्य देगा, एक अलग आयाम देगा।
मजबूत करेगा उसे।
इसीलिए जो पूरा इको टूरिज्म बोर्ड, देखिए आप एक पर्यटक को क्या चाहिए कहीं जाता है, एक तो पर्यटक के लिए घूमने की जो जगह होनी चाहिए उसके पास कुछ अट्रैक्शन होनी चाहिए, वहाँ बुनियादी सुविधाएँ होनी चाहिए, बेहतर सड़क होनी चाहिए, बिजली पानी होनी चाहिए, है ना।
हम्म हम्म।
इसीलिए जो इको टूरिज्म बोर्ड गठित किया गया, आप देखिए इसमें दस विभाग शामिल किए गए हैं।
हम्म, दस विभाग से
इसमें अगर वन है तो इसमें नगर विकास है जिसका काम बुनियादी सुविधाएँ विकसित करना है, ग्राम विकास है, परिवहन है जिसका काम जो है यातायात के साधन उपलब्ध कराना है। तो उससे जुड़े हुए वन पर आयुष, आप सोचिए कि आज की तारीख में वेलनेस टूरिज्म अपने आप में एक बहुत बड़ा मार्केट बन चुका है। केरल जाने वाला शायद ही कोई पर्यटक होगा जो केरल जाता होगा तो वहां पे जाके वहां पे वो मसाज नहीं कराता होगा।
बिल्कुल।
उन्होंने जो आयुर्वेदिक मसाज है उन्होंने अपने टूरिज्म पैकेज का हिस्सा बना रखा है। तो जबकि हमारे पास वो सारी संभावनाएं मौजूद हैं, तो अगर हम इस पूरे सेक्टर को विकसित करें, इस पूरे सेक्टर पे योजनाबद्ध ढंग से काम करें, तो ये Uttar Pradesh में स्थानीय स्तर पर रोजगार और आपकी संभावनाओं को विकसित करने का एक बहुत बड़ा माध्यम बनेगा।
जी जी। बिल्कुल। प्रिंस जी, एक बड़ा सुधार किया गया है जेल मैनुअल में। अंग्रेजों के ज़माने के जो नियम थे उनको बदलने की बात कही है, उसमें सबसे पहली बात जो आपसे सवाल लेंगे महिलाओं को लेकर है, उनको कई सुविधाएं दी जाएंगी। आमतौर पे कोई अगर महिला रहती है उसको मंगलसूत्र पहनने, गहने पहनने की सुविधा दी जा रही है, साथ साथ उनके बच्चों को लेकर जो चीज़ें कही गई हैं, किस तरीके से देखते हैं आप जेल में आमतौर पे जो बुनियादी सुविधाएं दी गई हैं?
देखिए, ये किसी से छुपा नहीं है कि अपने देश में जेलों की स्थिति क्या है। अभी सुप्रीम कोर्ट ने हाई कोर्ट को तमाम निर्देश दिए हैं कि जो अंडर ट्रायल्स हैं, जिनकी जमानतें लंबित हैं, जिस तरह से जेल में भरमार पड़ी हुई है, तो कहीं ना कहीं अव्यवस्था है और कहीं ना कहीं जो एक रेशियो है कि जो स्थान है उस पर उससे उसकी क्षमता से अधिक लोग उसके अंदर बंद हैं। तो इन सब चीज़ों के दृष्टिगत जो दिशा निर्देश दिए गए हैं उसमें कहीं ना कहीं जेल मैनुअल में ये जो बदलाव आप कर रहे हैं वो एक प्रभावी कदम है और ये अभी एक शुरुआत है। आप देखें अगर कि विश्व में किस तरह से अन्य देशों में जेलों की क्या स्थिति है, तो नॉर्वे सबसे प्रथम स्थान पे आता है। वहां पे तो कहा जाता है कि लोग वेटिंग में रहते हैं कि उन्हें जेल में जाना है। वहां पे जेल में जाने के लिए वेटिंग रहती है कि क्योंकि वहां की जो सुविधाएं हैं वो कहीं भी फाइव स्टार होटल से कम की नहीं होती हैं कि जिस तरह से इनमेट्स को जो वहाँ के रहने की जो व्यवस्था रहती है और जेल के स्टाफ का जो एक व्यवहार होता है वो कैदी की तरह का नहीं, उनको रिफॉर्मेटिव थ्योरी पे चलने का, जी तो तमाम ऐसी चीजें हैं जिन पे अभी काम करना है।
ये सबसे महत्वपूर्ण बात है कि
तो जो चंद अभी आपने महिलाओं को कुछ सुविधाएँ दी हैं कि वो अपने बच्चों को साथ में रख सकती हैं, बच्चों के लिए क्रश की सुविधा वहां पे दी गई है।
हम्म। जी।
महिला अगर विवाहित महिला है तो उसको अपने सुहाग की निशानी को रखने की अनुमति प्रदान हुई है। तो ये आप सोचिए कि विश्व में जो अन्य जेलों में जो सुविधाएं अभी दी जा रही हैं उनसे हम बहुत अछूते हैं, बहुत दूर हैं। तो जो जो ये प्रयास है सरकार का निहायत ही प्रशंसनीय है, लेकिन अभी हमें बहुत दूर जाना है। जेल मैनुअल में और तमाम सुधार चाहिए। जिस तरह से कैदियों को पेशी पे जो एक लाया जाता है, आप देखिए कि अक्सर कई ऐसी घटनाएं घट जाती हैं कि अंडर ट्रायल को कचहरी परिसर के पास ही कहीं हमला हो जाता है, मार दिया जाता है। ऐसे कई दुर्दांत अपराधी भी लाए जाते हैं जिनके लिए भारी सुरक्षा की व्यवस्था करनी पड़ती है।
जी जी
तो ऐसे में अगर बदलाव और किए जाएं और जो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की व्यवस्था जेलों में सही ढंग से कि कनेक्टिविटी ये ना हो कि आप बैठे हैं और जेल से कनेक्टिविटी की गई तो पता चला कोर्ट से आपका लिंक टूट गया और वो उस वो प्रभावी चीज नहीं हो पा रही है।
हम्म, बिल्कुल सुनवाई ना
तो कार्य अभी बहुत करने पड़ेंगे और जिस तरह से आपने शुरुआत की है तो अभी बहुत दूर जाना है और तमाम ऐसे सुधार लाने हैं कि जिससे जेलों में बंद लोगों की स्थिति सुधर सके।
हम्म। बिल्कुल, प्रिंस ने जो बात कही प्रेम कि तमाम जगह उन्होंने उदाहरण भी दिया नॉर्वे का, हम जेल में जो हमारे कानून में है कि हम उसे सुधरने के लिए जेल भेजते हैं, सजा देते हैं कि जब लौट के आए तो समा-, सामान्यतः जीवन अच्छे से व्यतीत करे एक अच्छे नागरिक के तरीके। तो ऐसी सुविधाओं की वहाँ कितनी ज़रूरत होती है बदलने के लिए हम भेजते हैं उसे।
देखिए, ऐसा है कि जब आप क्रिमिनोलॉजी पढ़ते हैं, जो पूरा अपराध शास्त्र का सिद्धांत है, या और जो हमारे यहाँ जो पूरी दांडिक न्याय की प्रक्रिया है, हालांकि अधिकांश अंग्रेजों के समय बनी है और जिसमें काफ़ी बाद में बदलाव किए गए, उसके पीछे जो हमारा अप्रोच है वो सुधारात्मक ही है। हमें केवल सजा देना ही उद्देश्य नहीं है, वो उस कैदी में अपने सुधार आ सके और आगे अगर वो बाहर आता है तो अपनी जीवनचर्या में एक पूरा व्यापक बदलाव ला सके। तो इसलिए जो जेल का कॉन्सेप्ट था वो बेसिकली सुधार गृह का ही कॉन्सेप्ट था। लेकिन आप ये सोचिए कि जो हमारे जेल का मैनुअल है, जो हमारा जेल एक्ट है वो अठारह सौ चौरानवे का है, जो हमारा जेल मैनुअल था उन्नीस सौ इकतालीस का चला आ रहा था, जिसमें काफ़ी हद तक कुछ काफ़ी कुछ बदलाव करके नया जेल मैनुअल लाया जा रहा है।
बदलाव किए।
तो एक हमें ये अंतर ये समझना होगा कि जब अंग्रेजों ने हमारे लिए जो यहाँ जेल अधिनियम बनाया था या जो जेल मैनुअल बनाया था, उनका उद्देश्य दमन था।
हम्म, उनका उद्देश्य दमन था।
उनका उद्देश्य जो भी उनके सत्ता के खिलाफ, जो भी उनकी व्यवस्था के खिलाफ जो भी खड़ा होता था, उसके दमन के लिए वो कानून बना था।
जी बिल्कुल।
आजाद भारत में जब हम स्वतंत्र भारत में हम अपनी संवैधानिक व्यवस्था में, अपनी संप्रभु व्यवस्था में कार्य कर रहे हैं, तो हमारे लिए जेल का उद्देश्य एक सुधारात्मक व्यवस्था, अपराध या आपराधिक कानूनों का एक उद्देश्य सुधारात्मक व्यवस्था लागू करना था। तो इस हिसाब से जेलों की प्रक्रिया में भी व्यापक बदलाव होने चाहिए थे। इसको लेकर लगातार बहस चल रही थी। दो हज़ार सोलह में केंद्र सरकार ने एक मॉडल प्रिजन एक्ट शेयर किया था और कहा कि इसको लागू करिए। सुप्रीम कोर्ट से लेके ह्यूमन राइट्स लेके अलग अलग कोर्ट से जेलों की व्यवस्था को लेके तमाम सवाल उठाए गए और तमाम सुझाव दिए गए। तो ये उसी में कवायद, उसी की एक कवायद है, कुछ चीज़ें मानवीय की गई। देखिए जैसे मंगलसूत्र पहनना या ये एक प्रतीक होते हैं। इन व्यवस्थाओं के साथ जैसे जो बच्चों के लिए अभी भी जो चार साल छः साल से अगर अधिक उम्र का बच्चा है तो माता पिता के सहमत से अगर उसके अभिभावक हैं तो उसको जेल के बाहर भेज दिया जाता है, नहीं तो आमतौर पर बच्चे अंदर ही रहते हैं। उस तो उनकी पढ़ाई लिखाई की व्यवस्था।
उनकी पढ़ाई लिखाई की व्यवस्था।
और एक जो महत्वपूर्ण बात यह है कि उन बच्चों का जो है जो जन्म प्रमाण पत्र बनेगा, जो मुझे सबसे महत्वपूर्ण बात लगे कि बच्चों का जो जेल में पढ़ रहे हैं बच्चे हैं उनका भी पंजीकरण होगा। जब उनका जन्म प्रमाण पत्र बनेगा तो उसमें कहीं भी जन्म का स्थान जेल नहीं लिखा होगा, उसमें उनका मूल पता लिखा होगा। ये एक बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि माता पिता माता या पिता के किसी के जुर्म का दोषी बच्चा नहीं है और जीवन भर उस प्रमाण पत्र पर अगर वो जेल लिखा हो तो उस स्टिग्मा के साथ जिएगा और उसका पूरा करियर प्रभावित होगा। तो उस स्टिग्मा से वो दूर हो रहा है।
बिल्कुल, बहुत बड़ी बात है ये।
त्योहारों के लिए व्यवस्था, साफ सफाई और इन सब सारी चीज़ों को लेकर बदलाव, जेल में स्किल्ड कौशल, अभी आप देखिए आमतौर पे अभी भी तमाम ऐसे प्रयास हो रहे हैं जिसकी ओर नज़र नहीं जाती है।
स्किल कौशल के बाद।
हम लोग देखते रहते हैं कि अभी यूपी बोर्ड के रिजल्ट आए या इसके अलावा जो तमाम दूरस्थ शिक्षा के बोर्ड के रिजल्ट है उसमें तमाम कैदियों ने बहुत अच्छा प्रयास किया और उनके बहुत अच्छे परिणाम आए।
हम्म हम्म। बिल्कुल जी, बिल्कुल बिल्कुल जी।
तो उस पूरी प्रक्रिया की ओर बढ़ने की एक कवायद है और बाकी अभी बहुत लंबा सफर तय करना है।
हम्म। बिल्कुल जी,
हम नॉर्वे दुनिया के ह्यूमन इंडेक्स में दुनिया का नंबर एक देश है।
बिल्कुल। प्रिंस जो है, हाँ, हम इसी के बारे में बात कर रहे थे, उनके सुधार के लिए भी तमाम व्यवस्थाएँ की गई हैं, उनके कौशल विकास के लिए भी तमाम बातें कही गई हैं। तो ऐसे में एक और बड़ी चीज जोड़ी गई है कि अगर उसके रक्त संबंध में कोई मृत्यु होती है तो अंतिम संस्कार में जा सकता है।
नहीं, ये बहुत बड़ी राहत है क्योंकि आपको बताऊँ कि तमाम ऐसे बंदी हैं जो बंद रहते हैं, उनके परिवार में अब अगर कभी ऐसी घटना होती है तो उसके लिए हमको अदालत में याचिका दाखिल करनी पड़ती है, परमिशन लेनी पड़ती है, शॉर्ट टर्म बेल अप्लाई करना पड़ता है, तमाम ऐसी न्यायिक प्रक्रिया से गुजरना पड़ता है कि अक्सर लोगों के ये जो बहुत ही निहायत निजी और ज़रूरी पल होते हैं वो छूट जाते हैं। तो अगर सरकार के द्वारा खुद ही ये प्रावधानित किया जा रहा है कि ऐसी दशा में बंदी को वो सुविधा मुहैया कराई जाएगी, तो ये भी एक बहुत प्रशंसनीय कार्य है और आवश्यक कार्रवाई है जो आज सरकार के द्वारा अगर की गई है तो उसमें जेल में बंद लोगों के जो अधिकार हैं उनमें कहीं ना कहीं एक इजाफा ही हुआ है और उनको ऐसे क्षणों में अपने परिवार के संग खड़े होने का मौका मिल रहा है, तो ये स्वागत योग्य कर।
बिल्कुल। बिल्कुल, रक्षा और एयर स्पेस इकाई रोजगार संबंधी जो संशोधन किया गया है, निवेश को लेकर प्रदेश सरकार चाह रही है, चाहे डिफेंस कॉरिडोर हो या उसके बाहर की जगह हो, लोग आए ज़्यादा से ज़्यादा, आकर्षित करने का प्रयास है। सरकार का जो लक्ष्य था वन ट्रिलियन इकोनॉमिक के लिए, उसके लिए सरकार लगातार काम कर रही है। जी जान से प्रेम।
नहीं देखिए, ऐसा है कि जो <clears throat> पूरी उत्तर प्रदेश की संरचना है, अगर आप इसको देखेंगे एक तरफ आपके पास कृषि का पूरा आधारभूत ढांचा है जिस पे आपको काम करना है, दूसरी तरफ आप, आप आबादी के मामले में दुनिया के छठे देश के बराबर हैं। इस पूरी आबादी या इस इतने बड़े व्यापक प्रदेश के विकास के लिए आपको अलग-अलग आयामों पे काम करना होगा। इंफ्रास्ट्रक्चर और इंडस्ट्री इसका एक बहुत बड़ा पहलू है। हम जानते हैं कि Uttar Pradesh में जो देश में दो डिफेंस कॉरिडोर बन रहे हैं, उसमें एक डिफेंस कॉरिडोर Uttar Pradesh में बन रहा है। तो उस डिफेंस कॉरिडोर में निवेश को बढ़ावा देने के लिए 2018 में डिफेंस और एरोस्पेस पॉलिसी आई थी, लेकिन उस जो पॉलिसी में जो इंसेंटिव्स थे उनकी वो, वो थोड़े सीमित थे। मसलन अगर आप बुंदेलखंड क्षेत्र में निवेश करते हैं तो आपके कुल निवेश का 15% या अधिकतम 15 करोड़ रुपया मिलता था।
सरकारी हम्म,
अन्य क्षेत्रों में 10% या अधिकतम 10 करोड़ था। आपके डिफेंस सेक्टर के जो डिफेंस कॉरिडोर है उसी के 6 नोड हैं जो बुंदेलखंड से लेके आपके वेस्ट यूपी से लेके Lucknow और इन जगहों तक फैले हुए।
Lucknow तक है।
अब है क्या कि डिफेंस सेक्टर बहुत बड़ा सेक्टर है, इसमें आपके पास मेगा इन्वेस्टमेंट की संभावनाएं हैं। तो इसलिए ये बदलाव किया गया कि मान लीजिए कोई बड़ी कंपनी है, डिफेंस सेक्टर का कोई बड़ा प्लेयर है, वो बुंदेलखंड में निवेश करना चाहता है। अब अगर वो बुंदेलखंड में 5000 करोड़ का निवेश कर रहा है, लेकिन उसको आप सब्सिडी के नाम पे, अनुदान के नाम पे, मदद के नाम पे आप पंद्रह, आप, आप केवल पंद्रह, केवल पंद्रह करोड़ रुपए दे रहे थे।
500 करोड़ का जो है उसे अनुदान दे देंगे अब, ये बड़ी बात है। जी बिल्कुल,
अब इस पूरी व्यवस्था में है कि उसको 500 करोड़ रुपए तक अनुदान मिल पाएगा।
500 करोड़ का अनुदान मिलेगा और ये बहुत ही अच्छा रहेगा।
तो ऐसे में जो, हाँ, जो मेगा,
प्रदेश सरकार ये चाह रही है कि Uttar Pradesh में निवेश के बारे में जो कहती है कि यहाँ पे सबसे अच्छा स्थल बने देश का, निवेशक आए यहाँ पर, देश से आए, अगर विदेश से आते हैं उसके लिए सरकार लगातार प्रयासरत है।
बिल्कुल, तो ये जो, ये जो पॉलिसी है, ये पॉलिसी सबसे मतलब देश में सब, हाँ, हाँ, बिल्कुल, जो जनवरी में होना है, जी जी।
आने सम, आने समय में जो ग्लोबल समिट की बात कही जा रही है उसको लेकर तैयारी है, ये देख सकते हैं। आज हमारे पास समय इतना ही था। आप दोनों खास मेहमानों का बहुत बहुत आभार कि आपने चर्चा में भाग लिया और इसी उम्मीद के साथ कि आने वाले समय में जो भी नीतियां बनेंगी Uttar Pradesh के विकास के लिए बनेंगी और प्रदेश का विकास तेज गति से हो, यही हम सभी की उम्मीद है। आज के कार्यक्रम में बस इतना ही। नमस्कार।